काया कल्प की टीम ने किया रंगरा सामुदाइक स्रास्त कैंदर का निरीक्षण किया है जानकारी देते हुए रंगरा के परवाली चिकित्सा पताधिकारी डॉक्टर रंजन ने बताया कि टीम ने पी एच्सी में चल रहे काया कल्प योजना की पूरी चानकारी लेते हुए पूरी वेवस्था को संतोष चनक बताया है। डॉक्टर रंजन ने दावा किया कि नवगचिया अनुमंडल में रंगरा पीच्सी का ओवर ओल नमबर वन परफरमेंस है। निरिक्षन के दोरौन डॉक्टर रंजन कुमार, डॉक्टर पिंकेश कुमार, डॉक्टर सादाप, धर्मेंद, लंजीत, रोशन, बबलु, आधी, स्वास्तिकर्मी मौजूद थे। आप अपनी परिवार के साथ बैट कर ली आनन, ग्लास नीरर वार, ताकि अंदर से लिए बाहर के खूब सूर्थी का निजड़ा, पूर्ण तेया वाता नुकुलित, सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ, सिवानी मैरेज हाल, संपर्क सूत्र 9931-092632, 9534-3164-64, 8406-9495 नवगचिया का सबसे सस्ता, सबसे अच्छा विवाह भवन रंगरा में चल रहे भगवती किर्केट क्लब टूर्णामेंट के दूसरे सेमी फाइनल मैच में नवगचिया ने रुपोली को किया पराजित रंगरा में चल रहे T20 भगवती किर्केट क्लब टूनामेंट के दूसरे सेमिफाइनल मैच में बुधवार को नवगचिया की टीम ने पूर्णिया जिले के रुपोली की टीम को पराजित कर फाइनल में अपना स्थान सुरक्षित कर लिया है नवगचिया ने पहले टॉस जित कर 20 ओवर में चार विकेट खोकर 298 रनों का टार्गेट खड़ा किया जवाब में रुपोली की टीम 209 रन बना कर ही सिमट गई आज का मैन आफ दे मैच विजेता टीम के चंदन को घोशित किया गया मालूम हो कि भीपूर की टीम पहले ही फाइनल में पहुँच चुकी है अब फाइनल मुकाबला भीपूर और नवगचिया की टीमों के बीच होना है रंगरा पुलिस ने एक साथ चलाया मास्क और वाहन जाच भ्यान पच्पन सौ रुपिये जुर्माने की हुई वसूली रंगरा पुलिस ने बुद्वार को थाना छेतर के कुमाद पुर्चवक रंगरा चवक भवानी पुर्चवक पर मास्क और वाहन जाच भ्यान एक साथ चलाया है थाना ध्यक्ष महताब खाने जानकारी देते हुए बताया कि पुलिस ने मास्क नहीं पहने कुल दस लोगों से पांच सो रुपिये और ट्रैफिक कानून का उलंगन करने वाले दस वाहन चालकों से पांच हजार रुपिये जुर्माने की राशी वसूल की है रंगरा पी एचसी में किया गया 300 लोगों का वैक्सिनेशन रंगरा समुदाइक स्वास्थ केंद्र में कुल 300 लोगों का कोविट 19 से बचाव के लिए वैक्सिनेशन किया गया है जानकारी देते हुए समुदाइक स्वास्थ केंद्र के परभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर रंजन कुमार ने कहा कि कुल 306 स्वास्थ कर्मियों और फ्रंट लाइन वरकरों को वेक्सिनेशन किया जाना था, लेकिन 60 लोग अनुपस्थित रहे, डॉक्टर रंजन ने कहा कि वेक्सिनेशन के बाद समों की इस्थिती सामानी थी। स्वाद के लिए अवस्य पधारे, सुंदरम आहुना मतन, राजेंद्र कॉलोनी मोर नवकश्या, फ्री हॉम डिलेवरी के लिए उपलब्ध है, संपर्क करे 86034-93747